Hello and welcome back to PYQpedia. हम लोग revision through previous year question series कर रहे हैं UPSC PRELIMS 2024 के लिए। और uh, अभी जो हम लोग कर रहे हैं वो MODERN HISTORY है। MODERN HISTORY का ये नाइन्थ पार्ट है और ये जो है this is the last video on MODERN HISTORY के जितने भी क्वेश्चन हैं उसके ये आपको लास्ट वीडियो है। इससे पहले we completed Indian polity, then we started history portion, उसमें हम लोगों ने एंशिएंट हिस्ट्री किया है और मेडाइवल इंडिया के क्वेश्चन किए हैं। और अब जो है हम लोग अभी MODERN HISTORY कर रहे थे। MODERN HISTORY का भी ये लास्ट पार्ट है और this is the twenty seventh lecture. जो ये सीरीज चल रही है revision through previous year question, उसमें ट्वेंटी सेवेंथ लेक्चर है। इसके बाद MODERN HISTORY के बाद we are going to start some question on art and culture और then will start with the economy portion. ठीक है, इसकी pdf आपको Telegram channel P Y Q underscore pedia पे मिल जाएगी। ठीक है, so let's start the session. पहला क्वेश्चन जो आपका है वो ये है कि the battle of Rezang La, the battle of Rezang La an epic battle in hostile condition was fought by Indian army. जो बैटल ऑफ रेजांगला था वो आपको आ, एक होस्टाइल कंडिक्स होस्टाइल कंडीशन में है ना आपको लड़ने वाला एक बैटल था, वो इंडियन आर्मी ने किस साल में लड़ा था, है ना। तो ये इसका नाम है रेचांगला। रेचांगला को हम लोग रेचिन ला भी बोलते हैं, रेचिन ला भी बोलते हैं। ये रेचिन ला ये जो है आपको एक माउंटेन पास है, माउंटेन पास है। ठीक है, माउंटेन पास है, कहाँ पे है? Line of actual control, L A C है ना, एल ओ सी नहीं है, एल ए सी है, है ना। कहाँ पे है? लद्दाख में, है ना। जो इंडियन इंडियन एडमिनिस्ट्रेट जो लद्दाख है और चाइना के बीच में, चाइना का है सपांगुर लेक बेसिन, है ना, जो कि इंडिया कहता है कि सपांगुर लेक बेसिन जो है वो हमारा है। कहाँ किसका है? सपांगुर लेक बेसिन। ठीक है ना, क्लियर। ये चुसुल वैली में आपको है ना, चुसुल वैली में ये आपको है। और चुसुल बिल के चुसुल वैली चाइना कहता है कि ये मेरी बाउंड्री है, है ना। सो, अब इसमें क्या हुआ था, तो ये जो लड़ाइयाँ, ये जो लड़ाई हुई थी 1962 की जो चाइनीज वार हुई थी उसमें आपको ये लड़ाई हुई थी, बैटल ऑफ रेजांगला। ठीक है, क्लियर। चलिए अब अगर आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा यहाँ पे, तो अभी मैंने आपको बोला है कि जो चाइना का एडमिनिस्ट्रेट है कौन सा है, ये Spanggur gap, Spanggur, Spanggur gap, Spanggur lake. ठीक है, सो ये इंडियन है, इंडियन टेरिटरी है और ये आपको चाइना की टेरिटरी है। तो चाइना की टेरिटरी स्पांगुर लेक बेसिन को, ये जो इसकी लेक बेसिन है चारों तरफ, उसको चाइना कहती है कि मेरा है और इंडिया कहता है मैं हमारा है। इवन चाइना ये भी कहता है कि जो चुसुल वैली है, चुसुल वैली जो है वो सब मेरा ही है, चुसुल वैली सब मेरा ही है। तो यही यहीं पे लड़ाई हुई थी जो आपको 1962 के नवंबर में, है ना, और ये आपको बैटल ऑफ रेजांगला। क्लियर।
ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। So this is the China का पार्ट है। इंडिया कहता है ये सब मेरा है और चाइना कहता है कि भाई चुसुल वैली तक जितना भी है सब मेरा है। तो वही यहाँ पे एक रेजांगला पास हुआ करती थी, तो इसी के नाम पे बैटल ऑफ रेजांगला 1962 के नवंबर में खेला गया था। ठीक है, ये न्यूज में था इसलिए क्वेश्चन ये पूछा हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि with reference to Indian freedom struggle consider the following events. Royal Indian Navy mutiny, है ना, ये कब हुई थी? Quit India movement, second round table conference. तो इसमें कौन सा पहले हुआ था, कौन सा बाद में हुआ था? तो आपको पता होगा कि आफ्टर गांधी इरविन पैक्ट होती है सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, क्योंकि फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस पार्टिसिपेट नहीं करती है। तो फिर होती है, क्या होती है, गांधी इरविन पैक्ट होती है। उसमें यही बात होती है कि सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आप राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में पार्टिसिपेट कीजिए, है ना। तो नो, ये आपको दिसंबर 1931 में होती है। 1930 में आफ्टर गांधी इरविन पैक्ट होती है सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, जिसमें महात्मा गांधी कांग्रेस की तरफ से पार्टिसिपेट करते हैं। क्विट इंडिया मूवमेंट जो है आपको 8 अगस्त 1942 को कांग्रेस वर्किंग कमेटी एक रेजोल्यूशन पास करती है, वहाँ पे बॉम्बे में 8 अगस्त 19 ठीक है 42 को मुंबई में। तो 1942 देन रॉयल इंडियन जो नेवी थी उसकी जो म्यूटिनी थी, विद्रोह थी, ये आपको बहुत बाद में होती है, 1946 में होती है। जो ब्रिटिश जो थे, ब्रिटिशर्स जो थे, वो आपको रॉयल इंडियन नेवी में, है ना, वो जो सेलर्स लोगों को एम्प्लॉय किए होते हैं, सेलर्स लोगों को जो एम्प्लॉय किए होते हैं, वो अचानक से रिवॉल्ट कर देते हैं फरवरी 1946 में, है ना। तो ये जनरली मैं मुंबई सिटी महाराष्ट्र जो अभी है, है ना, वहाँ पे ज़्यादा अभी फैला हुआ था, है ना। और ये ऐसा माना जाता था कि one of the last scourge of the British Empire India, मतलब 1947 में तो आपको आज़ादी ही मिल गई थी, तो लास्ट ऐसा स्ट्रॉ माना जाता था कि ब्रिटिश एम्पायर में ऑफ इंडिया। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था कि आपको सबसे पहले सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है, then quit India movement, then mutiny in Royal Indian Navy. ठीक है, दिस इज द एक्सप्लेनेशन. अगला क्वेश्चन है, आपको इसी में क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि in the context of colonial India, in the context of colonial India Shah Nawaz Khan, Shah Nawaz Khan, Prem Kumar Sehgal और गुरबख्श सिंह धिल्लॉन, ये इसको किस चीज़ के लिए याद किया जाता है। अब क्या होता है कि जो आईएनए प्रिजनर्स होते हैं, है ना, आईएनए प्रिजनर ऑफ वॉर्स, है ना, INA prisoner of wars, prisoner of wars का ट्रायल होता है। ट्रायल होता है कहाँ पे? वो भी होता है रेड फोर्ट पे। तो इसमें क्या करते हैं, ये सब इंडियन नेशनल आर्मी के ऑफिसर हुआ करते हैं जिनकी ट्रायल होती है 1945 में, है ना। सो यहाँ पे कांग्रेस जो है सो, तो इसमें ये रहते हैं वो हिंदू मुस्लिम सिख तीनों के एक एक पर्सन को चाहते थे कि हम एक ये सेट करें कि हमारे अगेंस्ट जो भी है उसके साथ हम ऐसा करते हैं। इसीलिए उन्होंने रेड फोर्ट पे ट्रायल रखा था 1945 में। तो ये आपको leaders of Swadeshi and boycott गलत है, member of the interim government ये भी गलत है, मेंबर्स ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी ये भी गलत है, they are the officer of Indian National Army जिनको रेड फोर्ट ट्रायल किया गया था और उसमें वो सोच समझ करके उन्होंने तीन पर्सन को लिया था, वन इज द मुस्लिम, एक हिंदू और एक सिख को लिया था इन्होंने, ठीक है, एक सेट कर रहे थे वो, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि जब 1945 में ऐसा आईएनए प्रिजनर्स ऑफ वॉर को आपको रेड फोर्ट ट्रायल होती है तो कांग्रेस बनाती है 1945 में आईएनए डिफेंस कमेटी। क्या बनाती है? आईएनए डिफेंस कमेटी, ठीक है ना। और what what is the reason to create और एस्टैब्लिश आईएनए डिफेंस कमेटी, कि उनको जो जो भी जो एक्यूज्ड है आईएनए जिसको ट्रायल हो रहा है उसको हम लीगल डिफेंस देंगे, है ना, लीगल डिफेंस करेंगे। उसमें उस समय के जो लॉयर्स वगैरह होते थे, उस समय के जो इमिनेंट्स जो होते थे लॉयर्स, जिसमें उसमें होते थे भूला भाई देसाई, है ना, भूला भाई देसाई, देन अशरफ अली, है ना, अशरफ अली, देन आपको तेज बहादुर सप्रू जी थे इसमें, कैलाश नाथ काटजू जी थे, है ना, और शरद चंद्र बोस थे, है ना, सुभाष चंद्र नहीं, शरद चंद्र बोस। ये सब ये आपको आईएनए डिफेंस कमेटी के मेंबर्स थे और इनका मेन एम था कि जो इनको लीगल डिफेंस देना, ठीक है ना, ट्रायल में। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, दिस इज द एक्सप्लेनेशन. अगला क्वेश्चन है कि which one of the following statement is incorrect, कौन सा गलत है। पहला है कि Goa attain full statehood in 1987 में गोवा फुल स्टेटहुड को प्राप्त करती है। Diu is an island in the Gulf of Khambhat, Diu जो है एक आइलैंड है गल्फ ऑफ खंबत में, ठीक है ना, गल्फ ऑफ खंबत में दीव एक आइलैंड है। Then Daman and Diu were separated from Goa by the fifty six amendment of the constitution of India. Goa से दमन दीव को हटाया गया था fifty six amendment of the constitution of India में। और Dadra and Nagar Haveli were under French colonial rule till 1954 तक दादरा और नगर हवेली फ्रेंच कॉलोनियल रूल के अंदर में था, ठीक है। तो ये आपको गलत है, this is not French, this is the पुर्तगाली, है ना, पोर्तुगीज के अंदर में आपको 1954 में था। सो इनकरेक्ट पूछ रहा है तो डी डी आंसर होगा। गोवा को आपको 1987 में मिला है और दीव का आप लोकेशन देख सकते हो गल्फ ऑफ खंबत में है और फिफ्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से आपको गोवा और दमन दीव को सेपरेट किया गया था। बाकी हमने दादरा नगर हवेली पर एक दो क्वेश्चन पहले भी किए हैं जिसमें हमने बहुत ज़्यादा डिस्कस किया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, the in the interim government formed in 1946 the vice president of the executive council कौन थे? जो इंटरिम गवर्नमेंट फाउंड फॉर्म की जाती है 2 सितंबर 1946 को, वहाँ पे जवाहरलाल नेहरू को वाइस प्रेसिडेंट बनाया जाता है। सो कौन होते हैं? It's a Jawaharlal Nehru. Clear.
अगला क्वेश्चन है कि जो रेडक्लिफ कमेटी अपॉइंट किया गया था वो क्यों किया गया था? So what is the reason की रेडक्लिफ कमेटी, तो solve the India problem of minority की जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करने के लिए किया गया था, give effect to the independence bill को इफेक्ट में लाने के लिए, delimit the boundary between India और पाकिस्तान के बीच में बाउंड्री बनाने के लिए, और जो ईस्ट बंगाल में राइट हुए थे उसको इंक्वायर करने के लिए। तो रेडक्लिफ कमीशन बनती है आपको कब बनती है? जून, जून 1947 में बनाई जाती है कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में बॉर्डर को ड्रॉ करने के लिए। So it's a for delimit the boundary between India and Pakistan. ये आसान सा कमीशन याद आपको आसान सा क्वेश्चन था। रेड क्लिफ लाइन भी आपको पता होगा किसके किसके बीच में है, तो ये आपको आसान क्वेश्चन था। This is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि which one among the following district of eastern India held a referendum in 1947 to decide whether और not to join Pakistan. कौन सी ऐसी स्टेट है, है ना, कौन सी डिस्ट्रिक्ट है ईस्टर्न इंडिया की, सिलहट है या ग्वालपारा है या कछार है या जलपाईगुड़ी, जो आपको जिनसे पूछा गया कि भाई आप पाकिस्तान को ज्वाइन करोगे या इंडिया को ज्वाइन करोगे, उस समय इन्होंने कहा था उसके लिए रेफरेंडम हुई थी, है ना। तो रेफरेंडम हुई थी, तो ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट है? नाइनटीन सेवेंटी फोर्टी सेवन में सिलहट डिस्ट्रिक्ट में आपको ये, आ, जो अब, आ, तो इसमें है ना कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है, वो आपको अगर थोड़ी सी क्रोनोलॉजी आप समझना चाहते हैं तो मैं आपको थोड़ी सी समझा देता हूँ कि हुआ क्या था कि अहोम किंगडम वगैरह आपको पता ही है, है ना। 1816 में, 1816 ईस्वी में क्या होता है कि जो बर्मीज लोग होते हैं, बर्मी, बर्मीज ट्रूप्स जो होते हैं वो असम पे आपको अटैक करते हैं, इवन 1819 में भी करते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि 1819 से लेकर के 1824 तक वो बर्मी लोग जो होते हैं वो असम पे रूल करते हैं, ठीक है। अब जब वो रूल करते रहते हैं तो क्या करते हैं, पीपल जो असम के पीपल है उस पर बहुत ज़्यादा आपको एक समझ समझिए कि टेरर का रीजन होता है, वो बहुत उनको आ, क्या कहते हैं उसको प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, एक्सप्लॉइट करते हैं, है ना। बाद में क्या होता है कि ब्रिटिश क्या करते हैं, है ना, और ब्रिटिश क्या करते हैं वहाँ पे हो जाती है treaty of Yandabo. Treaty of Yandabo 1826 में हो जाता है ब्रिटिश और बर्मीज के बीच में। और वहाँ पे क्या होता है कि जो ब्रिटिश होते हैं, ब्रिटिश होते हैं वो आपको कंट्रोल ले लेते हैं, आपको किसको, वेस्टर्न असम जो है सो वेस्टर्न असम इनका ब्रिटिश का पार्ट हो जाता है। और वहाँ पे आपको पुरंदर सिंह को वहाँ पे किंग बना दिया जाता है। 1833 में पुरंदर सिंह को किंग बना दिया जाता है। अब ये 1838 तक तो ठीक चलता है, फिर ब्रिटिश जो है सो धीरे धीरे आपको पूरी तरह से पूरी रीजन को आपको एनेक्स कर लेते हैं।
1906 में क्या होता है, 1906 में क्या होता है कि ब्रिटिश का जो असम जो है वो ईस्टर्न बंगाल का पार्ट बन जाता है और असम प्रोविंस बन जाता है। फिर 1911 में उसको हटा लिया जाता है। 1913 में पहला लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है सो 1913 में फर्स्ट लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है सो असम में फॉर्म्ड होती है, है ना। जो बाद में 1937 में जो उसका असम का जो पहले कैपिटल हुआ करता था शिलोंग, वहाँ पे असम लेजिस्लेटिव असेंबली 1937 में आपको ट्रांसफॉर्म्ड होकर के बन जाती है, है ना। इसके बाद 1947 में, 1947 में जब पार्टीशन, पार्टीशन होती है, है ना, तो वहाँ पे जो डिस्ट्रिक्ट ऑफ सिलहट होते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट ऑफ सिलहट होती है वो क्या करती है, ये जो है सो ये आपको डिस्ट्रिक्ट ऑफ सिलहट जो होते हैं वो दिया जाता है पाकिस्तान को। किसको चले जाते हैं, मतलब जो अभी बांग्लादेश है तो उस समय जो ईस्ट पाकिस्तान हुआ करती थी, है ना, उसको ये आपको चली जाती है विथ रेफरेंडम। 1947 में आपको ये 1947 में रेफरेंडम में क्या से चला जाता है। लेकिन इसमें एक चीज़ आपको ये भी याद रखना है कि जब इसमें बात हो रहा था कि आ, किसके पास जाना है, आपको पाकिस्तान के साथ मिलना है या इंडिया के पास में मिलता है, तो रेफरेंडम में ये होता है कि आ, पाकिस्तान के साथ मिलेंगे, बट उसमें एक डिस्ट्रिक्ट होता है करीमगंज, है ना। सो करीमगंज डिस्ट्रिक्ट जो है, करीमगंज, वो बोलते हैं कि हम इंडिया के साथ ही रहेंगे। तो सिलहट चली जाती है पाकिस्तान में जो अभी बंगाल में है, और करीमगंज जो होता है वो हमारे साथ रह जाती है। सो ये आपको है पूरा, तो आंसर हो गया सिलहट, ठीक है। बाकी एक्सप्लेनेशन में आपको सारी चीज़ें लिखी हुई है, this is from the NCERT, ठीक है। करीमगंज सब डिवीजन बच जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि where did Netaji Subhash Chandra Bose announce the formation of the government of free India. 1943 में नेताजी कहाँ पे अनाउंस करते हैं कि हम फॉर्म कर रहे हैं गवर्नमेंट ऑफ फ्री इंडिया, ये कहाँ पे है? सो सिंगापुर, शंघाई, बर्लिन, मांडले, तो इट्स इन सिंगापुर, है ना। तो ये जो है आपको, हाँ, आईएनए जो है सो ये आपको सिंगापुर में 1943 में फॉर्म करते हैं। क्लियर, ठीक है। तो ये आसान सा क्वेश्चन है, बाकी आपको एनसीईआरटी में ये दी हुई है। A radical nationalist with social leanings, Bose did not share Gandhi ji ideal of ahimsa, though he respected him as the father of the nation. In 1941 में गांधी जी को बोला था जनवरी 1941 में फादर ऑफ द नेशन, है ना। He secretly left his Calcutta home, went to Singapore via Germany and raised the Azad Hind Fauj और the Indian National Army to free India from British control in 1944. The INA tried to invade India through Imphal and Kohima, but the campaign failed. ठीक है ना, तो आईएनए प्रिजनर्स वगैरह को जेल में डाल दिया गया था, ठीक है। तो ये पूरी चीज़ें आपको है सिंगापुर में इन्होंने फॉर्म किया था। अगला क्वेश्चन है कि after forming the Indian National Army Subhash Chandra Bose ने क्या किया था? सो, Introduce a women detachment name after the Rani Jhansi Bai, बिल्कुल आपको सही है। और आपको इसमें पता होगा कि इसकी जो अंडर कैप्टन जो होती थी वो होती थी लक्ष्मी स्वामीनाथन, लक्ष्मी स्वामीनाथन। बाद में लक्ष्मी स्वामीनाथन, इनको हम लोग सहगल भी बोलते हैं, लक्ष्मी सहगल भी बोलते हैं। सो अगर कोई भी होगा तो आपको ध्यान रखना है, दोनों एक ही हैं, है ना। नाउ तो ये तो बिल्कुल सही है। Then क्या है कि जो आईएनए चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस ने क्या किया था, soldiers from the Indian prisoner of wars in Japanese camp में रिक्रूट किया था इन्होंने। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। सो देखो आईएनए का जो पहला जो आ, इसमें बात किया गया था कि आईएनए वो मोहन सिंह के द्वारा किया गया था, है ना। मोहन सिंह सबसे पहले मलय में मोहन सिंह ने इसका आइडिया, ठीक है ना, लाया था। एंड uh, इसमें क्या हुआ था कि उनके कहने पे, है ना, सो मोहन सिंह जो है सो रिक्रूट किए थे आईएनए में। जापान जी जो है वो जितनी इंडियन प्रिजनर ऑफ वॉर्स थे उनको सबको दे दिया था, हैंड ओवर कर दिया था मोहन सिंह को कि आईएनए की तरह आप रिक्रूट कीजिए। तो it's not a Subhash Chandra Bose, it's a Mohan Singh. So answer should be B, that's means कि सिर्फ टू करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है कि who among the following was not in the core leadership of the non align movement in its formative phase. कौन इसमें से मेंबर नहीं थे? अगर आप एनसीईआरटी देखेंगे तो आपको नैम में कौन कौन थे, वो युगोस्लाविया का जोसिप ब्रोज थे, युगोस्लाविया का जोसिप ब्रोज नहीं दिया हुआ है इसमें, so just write down Josip Broz Tito, ये आपको किसके थे? युगोस्लाविया, युगोस्लाविया के थे। हमारे जवाहरलाल नेहरू जी थे, ये बिल्कुल सही है। Then आपको इजिप्ट के लीडर थे गमल, गमल अब्देल, जमाल अब्देल नासिर, तो ये आपको कहाँ के थे? इजिप्ट के, इजिप्ट के जमाल अब्देल नासिर ये थे आपको। Then आपको हाँ इसके बाद इंडोनेशिया के सुकर्णो जी थे, इंडियन इंडोनेशिया के सुकर्णो थे, ठीक है ना, याद रखेंगे सुकर्णो, सुकर्णो किस कहाँ के थे? इंडोनेशिया के। और इसके बाद आपको याद ये भी रखना है कि जो क्वामे एंक्रुमाह है, क्वामे एंक्रुमाह ये आपको घाना के थे। सो ये पांच लीडर जो हैं जिसको आपको फाइव फाउंडर्स ऑफ नैम बोलते हैं। और इसकी जो नैम की पहली समिट होती है वो होती है बेलग्रेड में, ठीक है, क्लियर। सो ये जो आपको फिदेल कास्त्रो है वो इससे रिलेटेड नहीं है। कौन कौन हो गए हैं सर? क्वामे एंक्रुमाह हो गए, जमाल अब्देल नासिर हो गए, जवाहरलाल नेहरू, तीन ये हो गए। Then टीटो जी हो गए चार जो युगोस्लाविया के थे, और सुकार्नो जी हैं इंडोनेशिया, मतलब घाना, इजिप्ट, इंडिया, इंडोनेशिया और युगोस्लाविया।
ठीक है, this is the explanation, NCERT है। अगला क्वेश्चन है कि with reference to the eighth August 1942 in Indian history which one of the following statement is correct. 8 अगस्त को क्या हुआ था? The quit India resolution pass किया गया था ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के द्वारा, तो ये बिल्कुल सही है। हम लोग बात किए थे कि 8 अगस्त 1942 को ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी कहाँ के सेशन होती थी? बॉम्बे में। बॉम्बे में आपको ये आपको क्विट इंडिया मूवमेंट लॉन्च की गई थी, तो पहला जो है सो आपको सही है। अगला क्वेश्चन है कि who among the following political leaders suggested the dissolution of Indian National Congress as a political organisation and its replacement by Lok Sevak Sangh. किसने ये कहा था कि आप जो है हमारा आ, आ, जब कांग्रेस का जो मेन काम था स्वतंत्रता दिलाना, है ना, तो उन्होंने किसने कहा था कि भैया आप कांग्रेस को डिजॉल्व होना चाहिए, है ना, इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो काम था वो पूरा हुआ, है ना, ठीक है, तो इसको political as a political organisation को हटाना चाहिए और इसको रिप्लेस करना चाहिए लोक सेवक संघ के रूप में। ये किसने कहा था? सो उनतीस जनवरी, उनतीस जनवरी 1948 मरने से एक दिन पहले, है ना, गांधी जी ने एक लोक सेवक संघ का कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया था, है ना, उसको लोक सेवक संघ या association of servants of the people, और वहाँ पे ये चाहते थे कि जो कांग्रेस हो वो डिजॉल्व हो जाए, है ना। सो इट्स अ मोहनदास करमचंद गांधी जिन्होंने कहा था, है ना, political as a political organisation इसको डिजॉल्यूट हो जाना चाहिए, ठीक है, और लोक सेवक संघ का फॉर्मेशन होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि who among the following was the founder of Swatantra Party. Swatantra Party का कौन फाउंडर है? चक्रवर्ती राजगोपालाचारी है, दीनदयाल उपाध्याय है, श्यामा प्रसाद मुखर्जी है या आचार्य नरेंद्र देव है। देखो स्वतंत्रता पार्टी जो है सो लिबरल पॉलिटिकल पार्टी बनी थी जो 1959 से बनी थी और 1974 तक रही थी, और ये जो फाउंड किया था वो थे सी राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। इसमें क्या हुआ था कि इनको ऐसा लगा था, मतलब ही फेल्ट कि नेहरू डोमिनेट, जवाहरलाल नेहरू जो है सो इंडियन नेशनल कांग्रेस पे डोमिनेट कर रहे हैं और इंडियन नेशनल कांग्रेस को डोमिनेट कर रहे हैं और they are working on the socialist policy को, सोशलिस्ट पॉलिसी जो है सो डोमिनेट कर रही है, है ना, तो इसलिए जो है सो ये आपको इन्होंने स्वतंत्रता पार्टी फॉर्म किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि who among the following was not a member of the cabinet mission का, कैबिनेट मिशन के कौन मेंबर नहीं थे? होता क्या है कि जो लॉर्ड वेवेल होते हैं, लॉर्ड वेवेल, ये आपको आ, डेट याद रख सकते हैं, 16 मई 1946 को आपको ये एक प्रपोजल लाते हैं, है ना, वायसराय जो लॉर्ड वेवेल होते हैं कि भाई हम आपको बताते हैं कि इंडिया का कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल फ्यूचर कैसा होगा, है ना, तो उसके बारे में, ठीक है। तो that's a known as the cabinet mission plan. तो इसमें कैबिनेट मिशन में जो लोग होते हैं 1947 6 तो आप याद ही रखना, तो उसमें होते हैं Lord Pethick Lawrence, Pethick Pethick Lawrence होते हैं। Then of course the name जो ये आपको secretary of the secretary of state for India होते हैं उस समय। देन स्टैफर्ड क्रिप्स होते हैं, क्रिप्स के नाम पे, और क्रिप्स मिशन भी है, है ना। देन हाँ, तो उसमें कंफ्यूज मत हो जाना कि क्रिप्स तो क्रिप्स मिशन किया था। सो ये देन ए वी अलेक्जेंडर होते हैं, वेवेल तो उस समय वायसराय हुआ करते थे, तो यही तीन मेंबर होते हैं उसमें, ठीक है, क्लियर। तो ये आपको याद रखेंगे, नॉट है लॉर्ड वेवेल, ये वायसराय थे, है ना। This is the explanation. अगला क्वेश्चन है कैबिनेट मिशन पे ही। अगला क्वेश्चन ये है कि कैबिनेट मिशन जो हुआ था उन्होंने क्या-क्या बोला था। So with reference to the cabinet mission which of the following statement है करेक्ट, ठीक है। So it recommended a federal government, इन्होंने फेडरल गवर्नमेंट का रिकमेंड किया था। It enlarge the power of the Indian courts के पावर को इनलार्ज कर दिया था। It provided for more Indians in the ICS में इंडियन ज़्यादा हो, ये इन्होंने बोला था, ठीक है ना। सो, जो आपको जो तीन मेंबर की जो आपको भेजी जाती है दिल्ली में ब्रिटिश कैबिनेट के द्वारा, जो अभी मैंने बात किया 1946 में, तो वो पूरी कंट्री में तीन महीने तक घूमते हैं और फिर वो कहते हैं कि यहाँ पे जो होगा आ, इंडिया को यूनाइट करना है, है ना। तो इन्होंने कहा था कि it was to have a weak central government controlling only foreign affairs, defence और कम्युनिकेशन, है ना। और बाकी जो प्रोविंशियल असेंबलीज हैं उसको तीन सेक्शन में बदल देंगे। सेक्शन ए जो हिंदू मेजोरिटी प्रोविंसेज होंगी, सेक्शन बी और सी जो है Muslim majority provinces north west और नॉर्थ ईस्ट में आपको होगा, बी सी में north Muslim majority, north west है ना, और नॉर्थ ईस्ट में होगा, नॉर्थ ईस्ट वाले में असम वगैरह में हो जाएगा, है ना। तो ये आपको इन्होंने बोला था, ठीक है ना। So it never, it didn't say about the ये आपको uh, कि भाई पावर ऑफ इंडियन कोर्ट्स को इंक्रीज कर दिया हो या आईसीएस में ज़्यादा लोग हो, ऐसा कुछ नहीं है। दे सेड that कि भाई फेडरल गवर्नमेंट होनी चाहिए, है ना। दे uh, कि थ्री टायर कॉन्फेडरेशन के बाद में ये रिकमेंड किया था, उसी में इन्होंने कहा था कि, कि इंडिया को यूनाइट रहना पड़ेगा और उसके लिए आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में सिर्फ फॉरेन अफेयर्स, डिफेंस और कम्युनिकेशन दे दो, है ना, और बाकी जो प्रोविंशियल असेंबलीज हैं उसको आपको तीन कंस्टिट्यूएंसी में बदल दो, तीन सेक्शन में। सो सेक्शन ए में सिर्फ हिंदू वाले होंगे और बी सी में आपको मुस्लिम प्रोविंस होंगे, नॉर्थ वेस्ट के और नॉर्थ ईस्ट के। So one only is the answer of this question. This is the explanation from the NCERT. अगला क्वेश्चन है कि which one of the following leaders of the Congress was totally in favour of, तो कैबिनेट मिशन का जो प्लान था, तो कौन ऐसा पर्सन था कांग्रेस का जो इसके फेवर में थे? क्या वो महात्मा गांधी थे, क्या वो जवाहरलाल नेहरू थे, क्या वो सरदार पटेल थे, क्या वो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे? तो कैबिनेट मिशन प्लान जो आई थी उसमें सरदार पटेल जो है सो इसके फेवर में थे। सरदार पटेल कहते थे कि हाँ ये ठीक है, ठीक है, बस इतना याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, it made its proposal in May, it still wanted a united India, there was to be federal union compose of British provinces. ये एक कोटेशन कहाँ से मिली है और किस कौन सी, क्या ये गांधी इरविन पैक्ट में थी? तो सबसे पहले तो आपको पता होगा कि मई 1946 में, है ना, मार्च 1946 में ब्रिटिश कैबिनेट ने बनाया था कैबिनेट मिशन। मैंने बता दिया उसमें तीन तीन जो लॉरेंस, अलेक्जेंडर वगैरह जितने भी मेंबर्स होते हैं, क्रिप्स, है ना, तीन मेंबर्स होते थे।
देन आपको मार्च 1947 में तीन महीने ये थ्री मंथ तक पूरे इंडिया घूमते हैं और वो कहते हैं कि इंडिया को यूनाइट रहना चाहिए, है ना। तो they talk about the federation. मैंने उसमें बता दिया कि स्टेटेड जो होती थी, स्टेट जो है सो ए बी सी सेक्शन में बांट करके उन्होंने बोला था कि पहला जो होगा सिर्फ हिंदू जो मेजोरिटी प्रोविंसेज होंगे और देन फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में सिर्फ फॉरेन और ये सब हम आपको देंगे, कम्युनिकेशन वगैरह। क्लियर? तो ये कौन सी थी? इट्स अ कैबिनेट मिशन, ये हम लोगों ने बात कर ली है। This is explanation. अब आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्विट इंडिया मूवमेंट जो लॉन्च हुई थी वो किसके रिस्पॉन्स में थे, है ना। क्या वो कैबिनेट मिशन प्लान थी? तो आपको ही पता है कि 1946 में हुई थी और क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में था, तो ऐसा तो कुछ होगा नहीं। देन, uh, uh, साइमन कमीशन रिपोर्ट बहुत पहले था, 1928-29 में थी, तो 28 में, तो वो भी होगा नहीं। तो ये जो बेसिकली था वो आपको, uh, क्रिप्स जो प्रपोजल थी उसके अगेंस्ट जो है सो लॉन्च किया गया था, है ना। और, अ, वर्ल्ड वार टू में आपको जो वर्ल्ड वार टू का जो है सो उसमें डिस्कॉन, अ, इंडिया में जो है सो सबके डिसएग्रीमेंट थी लोगों के बीच में, तो गांधी जी ने ये लॉन्च किया था कि complete withdrawal of the British from India, है ना। और वही वहाँ पे, अ, रिजोल्यूशन पास होती है। फिर 8 अगस्त को बॉम्बे में ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी जो है वो रिजोल्यूशन को कहती है कि नॉन वायलेंट मास स्ट्रगल हम करेंगे। फिर उसमें गांधी जी ने डू और डाई की स्पीच की थी, ठीक है ना। सो ये सब है इसमें। और कौन-कौन, अ, जो लीडर्स हुआ करते थे, जैसे आपको जयप्रकाश नारायण है, अ, अरुणा, अरुणा आसफ अली है रेडियो, देन फिर राम मनोहर लोहिया जो है, देन बहुत सारी वीमेन थी जैसे मातांगिनी हजरा बंगाल से, कनकलता बरुआ आसाम से, रमा देवी उड़ीसा से। कनकलता बरुआ पे क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए हैं, है ना, ठीक है। सो एक साल के लगभग ज़्यादा लग गए इनको आपको ख़त्म करने में। तो दो क्रिप्स मिशन जो है सो क्रिप्स प्रपोजल के ये है। The failure of the Cripps mission and the effects of world war two, ये दोनों जो रीजन हो गया कि क्विट इंडिया मूवमेंट हमको लाना होगा। अगला क्वेश्चन है कि which one of the following observation is not true about the quit India movement के बारे में कौन सी चीज़ें सही नहीं है। पहला है the quit India movement is non violent movement, ये नॉन वायलेंट मूवमेंट थी, led by Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi led किए थे तो बिल्कुल सही है। स्पॉन्टेनियस मूवमेंट, ये बहुत दिन तक, एक साल तक लगभग इनको ख़त्म करने में लगा था, तो this is the spontaneous movement. It did not attract the labour class in the general. हाँ, इसमें ऐसा था कि लेबर क्लास का वैसे लार्ज स्केल पे नहीं हुआ था, but they did strikes in the mills at Kanpur, so किए थे कानपुर, जमशेदपुर, अहमदाबाद, है ना। सो यहाँ पे लड़ हुई थी, बट थोड़ा सा, आ, जो वहाँ पे कम्युनिस्ट जो है सो इस मूवमेंट को अपोज कर रहे थे। सो कम्युनिस्ट जब इनको अपोज कर रहे थे, है ना, तो वो आपको समझिए कि क्योंकि उनको ऐसा लगता था, है ना, कि, अ, लेबर मूवमेंट को डैमेज कर रहा है। सो लेबर यूनियंस जितने थे, है ना, जिसको जनरली कम्युनिस्ट इन्फ्लुएंस कर रहे थे, तो वो कह रहे थे कि हम मूवमेंट में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, बट फिर भी आपको कुछ मेल्स में आपको स्ट्राइक्स वगैरह हुई थी, है ना।
सो लेबर क्लास को did not attract, ये भी बिल्कुल सही है इन जनरल। और नॉन वायलेंट मूवमेंट थे ऐसा हम लोग नहीं कह सकते हैं, because बहुत सारी ऐसी इवेंट्स हुई हैं जहाँ पे आ, पुलिस स्टेशन में आग लगाई गई है, railway station, railway line, post office को बर्न किए गए हैं। जैसे आपको बिहार, उत्तर प्रदेश इस सब में आपको दिक्कत हुई। तो वी कैन से दैट कि it was a non violent movement, non violent नहीं था, है ना। सो दिस इज एक्सप्लेनेशन। इसके बाद क्विट इंडिया मूवमेंट के बाद चक्रवर्ती राजगोपालाचारी एक पैम्पलेट निकालते हैं, उसका नाम होता है द वे आउट। मतलब कि चलो ठीक है, हिंदू मुस्लिम सब ये चिल्ला रहे हैं तो कुछ ऐसा जुगाड़ करते हैं। तो उन्होंने एक पैम्पलेट निकाली थी और उसका, उसमें क्या उन्होंने कहा था, है ना, उसको हम लोग बोलते हैं सी आर फार्मूला ऑल्सो, है ना, सी आर फार्मूला बोलते हैं, या you can say that Raja ji formula, है ना। सो राजा जी फार्मूला या सी आर फार्मूला, ये आपको 1944 में, है ना, ये एक आपको प्रपोजल निकाली गई थी इन्होंने, है ना, कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग कहती है कि भाई हमको अलग चाहिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस कुछ और बोल रही है ब्रिटिश इंडिया से, तो ये चाहते थे कि एटलीस्ट यार मिल के रहे। तो ये लास्ट में ये इन्होंने 1944 में एक पॉम्पलेट निकाली थी, उसमें द वे आउट लिखा था, है ना, कि जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक है, जो इशू है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग और आईएनसी के बीच में, उसका है कि उसको कैसे हम लोग ठीक कर सकते हैं, ठीक है ना। सो, उन्होंने क्या कहा था कि the establishment of war advisory council, जिसमें ब्रिटिश इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव और इंडियन स्टेट के, है ना, वो इस्टेब्लिश करनी है, ऐसा कोई नहीं कहा था इन्होंने। आ, बस ये सॉल्यूशन दिया था कि भाई कैसे हम इसको solution for the constitutional deadlock को हटा सकते हैं, जो आईएनसी और मुस्लिम लीग के बीच में। During the freedom struggle Aruna Asaf Ali was a major women organiser of the underground activity. कौन से मूवमेंट में थी? अभी थोड़ी देर पहले हमने बात किया था कि जो आ, कुछ वीमेन थी जो 1942 में थे, उसमें कनकलता बरुआ थी, अश अरुणा आसफ थी, मातंगी हाजरा बंगाल से थे, है ना। तो ये अरुणा आसफ अली जो है ये आपको फेमस थी किस चीज़ के लिए? हाँ, so it's a in quit India movement, clear. 1942 में इन्होंने आपको आ, जो flag, Indian flag, Indian national flag को आपको बॉम्बे के ग्वालिया मैदान में फहराया था, ठीक है। इसके बाद है कि इंडा individual satyagraha, Vinoba Bhave was chosen was the first satyagrahi, who was the second. Individual satyagraha launch की गई थी, भाई अकेले अकेले चीज़ें करो, ये कब हुई थी? सबसे पहले तो ईस्वी याद रखेंगे 1942, 1940 में। और विनोबा भावे जो है पहला सत्याग्रही थे। इसके बाद दूसरा कौन था? सेकंड जो थे वो जवाहरलाल नेहरू थे। थर्ड भी आप याद रखिए जो थे ब्रह्मदत्त। कौन थे? ब्रह्मदत्त, ये इतना याद रखेंगे। So it's a Pandit Jawaharlal Nehru. Vinoba Bhave individual satyagraha first थे, इंडिविजुअल सत्याग्रह 1940 में हुए हैं, बस इतना याद रखेंगे तो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि who suggested the reconstitution of the Viceroy Executive Council in which all the portfolio including that of war members were to be held by the Indian leaders.
किसने ये सजेस्ट किया था कि जो वायसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल में है, जिसमें जितनी भी पोर्टफोलियो है, इवन वार वाला जो पोर्टफोलियो है वो सब भी जो है सो इंडियन लीडर्स को दे देना चाहिए, ठीक है। तो ये साइमन कमीशन ने कहा था, क्रिप्स प्रपोजल कैबिनेट, देखो कैप क्रिप्स प्रपोजल और कैबिनेट मिशन अभी ना आपने बात किया 1946 में आई थी, है ना। So it's not about the Simon Commission या शिमला कॉन्फ्रेंस। आपको अगर शिमला कॉन्फ्रेंस में याद होगा, जिसको जो शिमला में कॉन्फ्रेंस हुआ था उसको वेवेल प्लान भी बोलते हैं, ठीक है ना। सो वेवेल प्लान जो है सो आ, हाँ ठीक है ना। सो वेवेल प्लान जो हुआ था, है ना, तो उसमें जो है सो आपको बात ये हुई थी शिमला कॉन्फ्रेंस में कि जो वायसराय एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसको रिकॉन्स्टिट्यूट कर लो और जितनी पोर्टफोलियो है वो सब जो है सो इंडियन लीडर्स को दे दो। तो ये आपको शिमला कॉन्फ्रेंस जिसको वेवेल प्लान भी बोलते हैं। बाकी कैबिनेट मिशन आपको पता ही है, तीन लोगों को भेजा था, है ना। अगला क्वेश्चन है कि during the Indian freedom struggle who of the following raised an army called Free Indian Legion, ये किसने स्टार्ट किया था, है ना। सो जनवरी 1942 में क्या होता है, जो इंडियन नेशनल आर्मी की फॉर्मेशन जो होती है, है ना, और वहाँ पे इतनी ज़्यादा मतलब आप समझिए कि वॉलेंटियर्स वगैरह ऐड हो जाते हैं, है ना, ठीक है। सो वॉलेंटियर वेयर ऐड हो जाती हैं और उसको जो है सो उसके जो जर्मन आर्मी के यूनिफॉर्म्स मतलब कि यूनिफॉर्म्स होती है उस पर वेयर बैज होती है राइट आर्म पे, ठीक है, राइट आर्म पे अभी आप देखते हो ना बैजेस लगी होती है, बैचेज, है ना, तो वहाँ पे वो होती है, वहाँ पे एक टाइगर की फ़ोटो होती है, है ना, इंडियन ट्राई कलर में, जिसमें आपको जिसमें surrounded by the legend free Indian, है ना, तो उसको आपको बोला गया कि फ्री इंडिया लीजन, मतलब कहने का है कि इंडिया को फ्री कराने के लिए ये है आपको, ठीक है ना। सो ये आपको during the Indian freedom struggle who of the following raised an army called, तो इस ये किसने है आपको सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला है कि according to the Wavell plan the number of Hindu and Muslim member in the executive council equal होंगे। इन्होंने कहा था कि भाई सब सब पावर दे दो, बट क्या इन्होंने कहा था कि हिंदू और मुस्लिम का इक्वल होना चाहिए? दूसरा है कि Wavell thought that this arrangement would have avoided the partition, और इस, ये इसलिए ऐसा बोला था कि इनको ऐसा लगा था कि ये अगर हम ऐसा करेंगे तो पार्टीशन ठीक हो जाएगी, है ना। तो वेवेल प्लान जो शिमला कॉन्फ्रेंस में हुआ था तो उसमें कहा था कि जो सिर्फ एक्सेप्शन दिया था गवर्नर जनरल, है ना, गवर्नर जनरल और कमांडर इन चीफ, है ना, कमांडर इन चीफ, इनको छोड़ करके जितने भी मेंबर है एग्जीक्यूटिव काउंसिल को वो सारे इंडियन को दे दो, ठीक है। इसके बाद इन्होंने कहा था कि जो हिंदू और मुस्लिम की इक्वल रिप्रेजेंटेशन, तो ये जो है सो बिल्कुल सही है, ठीक है ना। Then uh, इन्होंने कहा था कि जो आपको इंटरिम गवर्नमेंट बनेगी, रिकॉन्स्टिट्यूएंट काउंसिल होगी, रिकॉन्स्टिट्यूएंट जो काउंसिल को रिकॉन्स्टिट्यूट कर देंगे, जिसमें कि गवर्नर जनरल और कमांडर इन चीफ छोड़ करके सारे एग्जीक्यूटिव काउंसिल के जो मेंबर होंगे वो इंडियन होंगे, तो वो जो होगी वो इंटरिम गवर्नमेंट की तरह वर्क करेगी on the basis of 1935 act, ठीक है।
हाँ ठीक है। इसके बाद गवर्नर जनरल के पास में वेटो की पावर होगी, है ना, ठीक है। और इसमें जो और भी थी, और इसमें था कि जो नया कॉन्स्टिट्यूशन पे, है ना, जो वॉर ख़त्म हो जाएगी, है ना, हाँ, तो आपको निगोशिएशन वगैरह कर सकते हैं। तो Wavell thought that this arrangement would have avoided the partition of India, इसलिए इन्होंने कहा था। ये ऐसा कोई ऐसा इनको प्लान नहीं था। दिस इज द, ये मुस्लिम मेंबर्स और एग्जीक्यूटिव काउंसिल मेंबर को इक्वल रखना चाहते थे, तो C should be the answer, ठीक है, है ना। So this is the explanation. अगला क्वेश्चन आपका है कि Lord Mountbatten was the viceroy when the Simla conference जब हुआ था तो लॉर्ड माउंटबेटन जो है सो वायसराय था, है ना। सो, ये आपको पता ही है कि शिमला कॉन्फ्रेंस के समय वेवेल प्लान भी बोला जाता है, तो इसका मतलब कि लॉर्ड वेवेल जो है सो उस समय वायसराय हुआ करते थे। दूसरा है कि तो ये गलत हो गया पहला, Indian navy revolt 1946 took place when the Indian sailors in the Royal Indian Navy at Bombay and Karachi rose against the government. तो ये हम लोगों ने बात किया था, है ना। और कौन सी इसमें शिप थी, उसका नाम था एच एम आई एस तलवार, है ना, ठीक है ना, यहाँ पे आपको हुई थी, ठीक है ना। बेटर कंडीशन की ये कह रहे थे कि बेटर कंडीशन हमें मिलनी चाहिए थी, तो बहुत सारे रीजन के कारण ये लोग लड़ाई किए थे। और इसको जो नेवल म्यूटिनी भी बोलते हैं और इसको लास्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस भी बोलते हैं, ठीक है। So this is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि on the evening of launch of the Quit India movement Mahatma Gandhi asked the government servant to resign. Government servant को बोला कि रिजाइन कर दो, सोल्जर्स को बोला कि आप अपनी पोस्ट छोड़ दो, प्रिंसेज को बोला प्रिंसली स्टेट के कि आप अपने पीपल की सोवरेनिटी रखो, ब्रिटिश की सोवरेनिटी नहीं रखें। क्या सब बोला था इन्होंने? इन्होंने कहा था कि गवर्नमेंट सर्वेंट को रिजाइन करने के लिए नहीं बोला था, बट ये बोला था कि आप अपनी श्रद्धा जो है सो कांग्रेस की तरफ दिखाओ। सो गवर्नमेंट सर्वेंट को नहीं बोला था, तो दिस इज रॉन्ग। सोल्जर्स को पोस्ट छोड़ने के लिए बोला था कि नहीं बोला था इन्होंने, है ना। हाँ, तो इन्होंने बोला था कि आप आर्मी मत छोड़ो, है ना। देन स्टूडेंट को बोला था कि अगर आप कॉन्फिडेंट हो तो आप स्टडी छोड़ दो। बट पेजेंट्स को बोला था कि अगर ज़मींदार एंटी गवर्नमेंट है, है ना, तो जो आप लोग साथ मिल करके फैसला करते हो कितना रेंट देना है उतना ही दो, है ना। और वो अगर प्रो गवर्नमेंट है तो उसको रेंट ही मत दो। तो ये पीजेंट को बोला था। प्रिंस को बोला था कि आप अपने लोगों की सोवरेनिटी को कबूल करो, है ना। सो दिस इज राइट। और इसमें ऐसा नहीं बोला था कि आप क्वार्टर छोड़ दो या गवर्नमेंट सर्वेंट को रिजाइन कर दो। So three should be right, है ना। This is the explanation. अगला है कि the last opportunity to avoid the partition of India was lost. क्या रिजेक्शन हो गया? तो हमारे पास जो अपॉर्चुनिटी थी, है ना, वो ख़त्म हो गई। तो आप देख लो कब कब कौन सी चीज़ आई थी। वेवेल प्लान 1945 में आई थी, कैबिनेट मिशन 1946 में आई थी, और राजा गोपालाचारी जो फार्मूला आई थी वो जब ख़त्म हो गया तो लास्ट में हम लोग को लग गया कि जो सी आर फार्मूला या राजा जी फार्मूला कि आपको ये अब जो है सो पार्टीशन हमको होगा ही होगा। सो लास्ट जो इन्होंने द वे आउट करके पॉम्पलेट निकाली थी ना, द वे आउट, उसमें आपको लिखा था कि, कि कैसे हम लोग कांग्रेस और मुस्लिम लीग के जो कॉन्स्टिट्यूशनल डेडलॉक है उसको ख़त्म करें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि the Balkan plan for fragmentation of India, ये किसका मतलब खोज था, किसकी ब्रेन चाइल्ड थी? बाल्कन प्लान, नाउ बाल्कनाइजेशन जो होता है वो क्या होता है, just a fragmentation of large region को छोटे छोटे जगह में, बड़ी पार्ट को छोटे छोटे में बांट करना, इसको बोलते हैं बाल्कनाइजेशन, बाल्कनाइजेशन, है ना। तो इसमें आपको, हाँ, तो इसमें जो है सो ये प्लान जो किया था वो थे माउंटबेटन, क्योंकि इन्होंने क्या किया था कि जो आ, पंजाब है और बंगाल में उन्होंने पार्टीशन के लिए वोट करवा दिया कि बताओ आप किसको ज्वाइन करना चाहते हो, है ना। तो project Balkan we can say this Mountbatten का है, है ना। अगला क्वेश्चन है कि Lord Linlithgow describe the August movement of 1942 as the most serious revolt of the सिपाही विद्रोह के बाद जो अगस्त मूवमेंट था वो सबसे सीरियस रिवोल्ट था। ये बिल्कुल सही है, है ना। नाइनटीन थर्टी सिक्स से लेकर के फोर्टी फोर तक आपको लिथिंगो रहे थे, है ना। तो इन्होंने कहा था peasant join the movement in large number of in some places, क्योंकि यहाँ पे आपको पीजेंट भी ज्वाइन किए थे मूवमेंट लार्ज नंबर, मतलब लोगों लोगों की ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट थी इसलिए इन्होंने बोला था, है ना। सो दोनों के दोनों सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि as an alternative to the partition of India Gandhi ji ने माउंटबेटन को क्या सजेस्ट किया था कि पार्टीशन के अलावा क्या कर सकते हैं, है ना। तो जून प्लान या थर्ड जून प्लान जो बोलते हैं, थर्ड जून प्लान 1947 में आ, गांधी जी ने सजेस्ट किया था कि हम जिन्ना को बुलाते हैं गवर्नमेंट करने की, पार्टीशन नहीं कराएंगे, हम जिन्ना को सरकार बनाने के लिए बुलाते हैं, है ना। सो पोस्टपोन करने के लिए invite Jinnah to form a government, Nehru और Jinnah to form a government दोनों टुगेदर नहीं, है ना। सम टाइम के लिए आर्मी को टेक ओवर करने के लिए ऐसा भी नहीं, और जो इंडिपेंडेंस है उसको पोस्टपोन करने के लिए भी नहीं। सो इट्स अ, उन्होंने कहा कि जिन्ना को बुलाते हैं, जिन्ना को बोलते हैं कि पार्टीशन नहीं करो, तुम अपनी सरकार बना लो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि which Indian nationalist leader looked upon a war between Germany and Britain as a God sent opportunity which would enable Indians to exploit the situation to their advantage. कौन इंडियन नेशनलिस्ट ऐसा थे जिन्होंने ये सोचा कि भाई जो जर्मनी और ब्रिटेन के बीच में जो वार हो रहा है वो हमको भगवान ने एक अपॉर्चुनिटी भेजा है, है ना, कि उस सिचुएशन का फ़ायदा उठा करके और हम जीत जाए, है ना। तो ये थे आपको सुभाष चंद्र बोस, है ना। तो इन्होंने बोला था कि दोनों अपना लड़ रहे हैं, दोनों जर्मनी और ये, है ना, तो उसमें हम लोग जो है सो, हाँ, ठीक है कि दोनों में से किसी को सपोर्ट ही नहीं करनी है, हम लोग उस सिचुएशन का फ़ायदा करेंगे और सिविल जल्दी से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट कर देते हैं। तो ये आपको बोला था सुभाष चंद्र बोस ने। अगला क्वेश्चन है कि the Indian National Congress agreed in 1947 to the partition of the country mainly. क्यों इंडियन नेशनल कांग्रेस ये मान गया कि हम पार्टिसिपेशन करेंगे? ठीक है, तो ये आप ये खुद से सोच सकते हैं। The principle of two nation theory was the then acceptable to them, वो एक्सेप्ट चूंकि करते थे प्रिंसिपल इसलिए उन्होंने किया, तो कोई लॉजिक नहीं बनता है। It was impose by the British government and the Congress was helpless. Congress एकदम हेल्पलेस था, ब्रिटिश ने उस पर इम्पोज किया था, ऐसा भी कुछ नहीं है। They wanted to avoid, वो एक्चुअली कम्युनल राइट्स बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो वो चाहते हैं कि चाहते थे कि हम इसको ख़त्म कम से कम करें, इसमें नॉर्मल लोगों के भी जान जा रही है। So it's a communal violence उसको रोकने के लिए, क्योंकि जिन्ना ने कहा था कि आप कहो, उन्होंने एक स्लोगन दिया था कि करके लेंगे पाकिस्तान, लड़के लेंगे पाकिस्तान, तो इनको लगा कि यार कम्युनल वायलेंस बहुत ज़्यादा होगी, तो ये आपको रे एग्री हो गए। ठीक है। When the Indian Muslim League was induced, inducted into the interim government 1946 में, तो लियाकत अली खान को कौन सी पोर्टफोलियो मिली थी? जब इंटरिम गवर्नमेंट बनती है तो उसके जो आपको आ, जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं एग्जीक्यूटिव काउंसिल के, वो जवाहरलाल नेहरू होते हैं। और इसमें जो होम अफेयर्स होते हैं वो पटेल जी को मिलता है, पटेल को। देन आपको जो आ, ओके डिफेंस मिलती है बलदेव सिंह को, बलदेव सिंह को, ठीक है। फाइनेंस जो मिलती है वो लियाकत अली खान को, लियाकत अली खान को आपको फाइनेंस मिलती है। तो ये इट इज़ रिटर्न सारा एक आपको लिखा हुआ है, है ना, ये पूरी डिटेल, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि the plan of Sir Stafford Cripps, Cripps पे बहुत बार क्वेश्चन पूछे हैं, देखते हैं हम लोग पाँच छः question. The plan of Sir Stafford Cripps ये सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद में हुआ था, तो वो क्या चाहते थे कि इंडिया को कंप्लीट इंडिपेंडेंस दे दें, या क्रिप्स चाहते थे कि डोमिनियन स्टेटस दें, या क्रिप्स चाहते थे कि इंडिया शुड बी पार्टीशन, दो बार में दो भाग में पार्टिसिपेट हो जाए, या वो चाहते थे कि India should be made a republic with the condition that she will join the Commonwealth को ज्वाइन करेगी, रिपब्लिक बना देते हैं, है ना। सो, हुआ था क्या कि 1942 में, है ना, 1942 के बाद चर्चिल ने ये आपको कहा था कि वो अपने एक मिनिस्टर को भेजा था, उस मिनिस्टर का नाम था सर स्टैफोर्ड क्रिप्स, है ना, जो आपको कैबिनेट मिशन में भी थे, है ना, सर स्टैफोर्ड क्रिप्स, ठीक है ना। और ये क्या करते थे कि हम कंप्रोमाइज़ करते हैं गांधी से बात करके, कांग्रेस से बात करके कि आ, हाँ, तो उसमें कि हम इसको करते हैं, आपको क्या कहते हैं उसको, पार्टिसिपेट, इसमें कंप्रोमाइज़ करते हैं वर्ल्ड वार के समय में। तो इन्होंने क्रिप्स मिशन ने प्रपोजल दिया था, है ना, सो कि डोमिनियन स्टेटस हम दे देंगे, so will give the dominion status, So it's India should be given dominion state. इन्होंने कंस्टिट्यूएंट मेकिंग बॉडी को बनाएंगे ऐसा बोला था इनमें, है ना। Then there lots of things इन्होंने कहा था, है ना, कि अगर कोई प्रोविंस होगा रिफ्यूज कर जाएगा नया कॉन्स्टिट्यूशन को तो वो अपना खुद का यूनियन कॉन्स्टिट्यूशन बना पाएगा, है ना। और इन्होंने सबसे बड़ी बात कहा था कि वॉर के बाद हम डोमिनियन स्टेटस देंगे, ठीक है ना। सो कांग्रेस ने बोला कि नहीं, ब्रिटिश को अगर हम हेल्प करेंगे लड़ाई में, है ना, तो पहले सबसे पहले आपको इंडियन को डिफेंस मेंबर आपको बना, एग्जीक्यूटिव काउंसिल में डिफेंस मेंबर जो है सो इंडिया वाला होगा, ठीक है ना। सो ये आपको पूरी है। अगला क्वेश्चन है कि with reference to the proposal of Cripps mission, तो इसमें से कौन सा सही है। Now again आपको पता ही है कि 1942 में स्टैफोर्ड क्रिप्स के हेड में एक मिशन हुई थी, है ना, तो कि वॉर में सपोर्ट करे इसके लिए। So the constituent assembly would have members nominated by the provincial assembly as well as the princely state. उन्होंने कहा था कि जो कंस्टिट्यूएंट असेंबली होगा उसमें जो है सो मेंबर जो होंगे वो आपको प्रोविंशियल असेंबली से भी होगा, प्रिंसली से भी होगा। तो इनको ने दो तीन प्रपोजल दी थी। जो पहला प्रपोजल दी थी कि वॉर के बाद जो है सो मैं इंडियन यूनियन को डोमिनियन स्टेटस दे देंगे, है ना, और ये आपको कहीं पे यूनाइटेड नेशन हो या कॉमनवेल्थ में ये फ्री होंगे कि इनको ज्वाइन करना है नहीं करना है इंटरनेशनल बॉडीज वगैरह से, तो ठीक है। इसके बाद इन्होंने बोला था कि कंस्टिट्यूएंस असेंबली भी बनाएंगे, जो कंस्टिट्यूएंस असेंबली जो है सो नया कॉन्स्टिट्यूशन को फॉर्म करेगा और उसके जो मेंबर होंगे पार्टली इलेक्टेड होगा प्रोविंशियल असेंबलीज के मेंबर्स के द्वारा, है ना, और पार्टली नॉमिनेटेड होगा। So would have members nominated by the provincial as well the princely state, नहीं, इसमें इलेक्टेड भी होगा, पार्शियली इलेक्टेड भी होंगे, तो दिस इज रॉन्ग। दूसरा है कि any province which is not prepare to accept the new constitution would have the right to sign a separate agreement with Britain regarding its future status. ये भी इन्होंने कहा था कि अगर कोई नहीं चाहेगा तो वो अपने खुद का भी यूनियन को ज्वाइन कर सकता है, नहीं कर सकता है, वो अपना सेपरेट ज्वाइन भी करेगा और सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगा, ये सब वो कर सकता है, ठीक है ना। तो निगोशिएट हो सकता है, ठीक है ना। तो ये भी बिल्कुल बात हुई थी। तो second is also second is right, so two only is the answer, this is the explanation. अगला क्वेश्चन है कि who among the following were official Congress negotiator. तो इसमें ऑफिशियल कांग्रेस के निगोशिएटर कौन थे क्रिप्स मिशन का, क्रिप्स से जो बात हो रही थी, है ना। सो मार्च 1942 को क्रिप्स मिशन जो है, क्रिप्स अनाउंस हुआ था मिशन, और 23 मार्च जो 1942 को है वो आपको इंडिया में भेजा गया था, इंडिया में आया था सर स्टैफोर्ड क्रिप्स के। और अगेन वही था कि इंडिया की सपोर्ट हमको सेकेंड वर्ल्ड वार में चाहिए। तो यहाँ जो मिलने आया था तो दो लोग थे जो आपको निगोशिएटर थे, वन थे नेहरू जी थे, जवाहरलाल नेहरू, और एक थे मौलाना आज़ाद। ये आपको कांग्रेस की तरफ निगोशिएट कर रहे थे उनसे, तो सी शुड बी आंसर। अगला है कि who of the following prime minister, किसने क्रिप्स मिशन को भेजा था? तो उस समय कौन थे? विंस्टन चर्चिल जी थे आपको प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंग्लैंड, तो उन्होंने भेजा था, उनके समय में आपको 1942 में क्रिप्स मिशन आया है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, consider the following statement, the Cripps proposal include the provision of. अब क्रिप्स क्या फुल इंडिपेंडेंस की बात की थी? कितनी बार बात कर लिया मैंने, ऐसी इन्होंने बात नहीं की थी। They talked about the dominion status, war के बाद हम डोमिनियन स्टेटस आपको दे देंगे, आप पूरा फ्री होंगे कि यूएन को ज्वाइन करना है, कॉमनवेल्थ में रहना है, तो ये इस चीज़ के लिए। देन इन्होंने कहा था कि हम कंस्टिट्यूएंट मेकिंग बॉडी बनाएंगे, तो ये बिल्कुल इन्होंने बोला था कि हम कंस्टिट्यूशन मेकिंग बनाएंगे, है ना, वॉर के बाद में, और उसके जो मेंबर होंगे वो इलेक्टेड होंगे, provincial assembly, elected by the provincial assembly, और नॉमिनेटेड जो है सो प्रिंसली स्टेट में केस में नॉमिनेटेड होगा। तो ये बिल्कुल सही थे, तो टू जो है आपको सही है, बाकी गलत है। This is the explanation. अगला है कि क्रिप्स मिशन जो 1942 था उसकी मुख्य एस्पेक्ट क्या है। All Indian states should join the Indian Union as a condition to consider any degree autonomy for India. ये बिल्कुल गलत है, इन्होंने बहुत ही आज़ादी दी थी। The creation of an Indian Union with dominion states very soon after the world war के बाद आपको हम डोमिनियन स्टेट दे देंगे, बिल्कुल ये सही है, सो बी सही है। The active participation and cooperation of the Indian people, communities and political parties in British war efforts as a condition for granting independence with full sovereign status, गलत है, डोमिनियन स्टेटस की बात हुई थी। The framing of a constitution for the entire Indian Union with no separate constitution for पे नहीं बोला था कि अगर आप नहीं मानेंगे तो आप सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन भी बना सकते हैं, तो ये बिल्कुल गलत हो गया। अगला है कि with reference to the period of colonial rule in India, home charges formed an important part of drain of wealth from India. Home charges के कारण यहाँ से बहुत पैसे जाती थी, ड्रेन ऑफ वेल्थ होती थी इंडिया से। तो होम चार्जेज में क्या क्या है, अगर आप एनसीईआरटी को देखेंगे सो ब्रिटेन में क्या होता था कि जैसे होम चार्जेज में होता है कि जो प्राइवेट रिमिटेंसेज होती थी, है ना, वो ब्रिटिश ऑफिशियल जो भेजते थे, जो ट्रेडर्स भेजते थे, जो इंटरेस्ट पेमेंट वगैरह, है ना, इंडिया की, जैसे मान लीजिए कि इंडिया में आपको रेल बनानी है तो आप इंडिया से पैसा नहीं लेकर के आप क्या किया कि वहाँ से कर्जा लिए, फिर इंडिया से, इंडिया के पैसे से आप उसको सधा रहे हो, चाहे ब्रिटिश ऑफिशियल जो इंडिया में है उसके पेंशन्स वगैरह जो हैं वो दे रहे हो। तो this is called the home charges, है ना। So funds use to support the Indian office in London, Indian office जो लंदन में थी उसके फंड को सपोर्ट करने के लिए, ठीक है, ठीक है, लंदन में जितनी भी इंडियन ऑफिस होती थी उसके जो पैसे होते थे वो जो है सो इंडिया के पैसे ले जाके उनको दिए जाते थे। Funds use to pay salaries and pension of British personnel engage in India, British personnel जो इंडिया में एंगेज थे उनकी सैलरी और पेंशन जो है सो भी यहाँ से जाती थी। तो basically it is written in the NCERT कि पेंशन जो है सो ब्रिटिश ऑफिशियल इंडिया की। सो सैलरीज तो वर्क कर रहे हैं तो उसका होगा, बट चलो ठीक है, दिस इज ऑल्सो राइट, है ना। Funds use for waging war outside India, देखो अगर इनडायरेक्टली यूज भी कर रहे होंगे फंड्स जो आउटसाइड इंडिया के आउटसाइड वॉर को रेज करने में, वो अगर फंड को यूज भी कर रहे हो तो इसका कुछ भी ऐसा एविडेंस नहीं है। तो एनसीईआरटी जो कह रहा है उसमें यही कह रहा है कि जो इंडियन ऑफिस हो गए, इंडियन ऑफिस जो लंदन में थे उनके जितने पैसे होते थे वो यहाँ से जाती थी, मतलब इंडिया से जाती थी। देन एक्सटर्नल डेट्स जो होते थे इंडिया ने वहीं से कर्ज लिए और फिर यहाँ से पैसा ले जा करके उसका इंटरेस्ट दिए। मतलब जैसे अगर रेलवे बनाना है तो उन्होंने क्या किया कि वहाँ से कर्ज लिया, उन्होंने क्या किया, कुछ नहीं किया, यहाँ से आ, इंडिया के नाम पे उन्होंने कर्ज लिया, बनाया अपनी सुविधा के लिए, इंडिया के नाम से कर्ज लेकर के फिर इंडिया से पैसे वहाँ पे भेजते थे इंटरेस्ट वगैरह, ठीक है ना। सो ये नहीं होगा, ठीक है ना। सो इनडायरेक्टली जो फंड्स होते थे, जैसे मान लीजिए कि जो भी पैसा यहाँ से दिए, बट ऐसा नहीं होता था कि उसमें ये लिख करके जाता था पैसा, पैसा इसी को लेकर के लिख के जाता होगा ना कि भाई हाँ इंडियन ऑफिस यहाँ पे है तो उसके सपोर्ट में हम दे रहे हैं। ये तो कहीं पे लिख के गया नहीं होगा, चाहे सैलरीज दे रहे हैं, पेंशन दे रहे हैं, because वो इंडिया में वर्क किया है तो पेंशन उसको देंगे, है ना, ये लिख के गया होगा। ऐसा तो लिख के गया नहीं होगा कि हम जर्मनी के साथ वॉर कर रहे हैं और आपको उस, आ, इंडिया से पैसा ले रहे हैं। तो ऑफिशियली तो यही दोनों सही होगा। So both one and two right. Indirectly funds का तो यूज हो ही रहा होगा, बट डायरेक्टली ऐसा तो लिखा नहीं जा सकता है। So one and two is the right, है ना। This is the explanation. अगला है कि जो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार है, है ना, 1919 में आया था, उन्होंने voting right to all the women over the age 21 से ऊपर के जितनी भी वीमेन थी सबको राइट दिया था। पहला तो ये चीज़ कहता है। द सेकेंड ही कहता है कि पहले, पहले इसी बात कर लेते हैं कि 1999 में जो ऐसा कुछ इन्होंने बोला था कि सारे वीमेन को देंगे, है ना, ये वीमेन को बोला था कि देंगे, है ना, बट, uh, कितनी प्रॉपर्टी है, टैक्स देते हैं, एजुकेशन वगैरह पे देंगे। सो ये ऑल को नहीं दिया था, सो दिस इज रॉन्ग, ठीक है। The government of India act of 1935 gave women reserve seat in the legislature. Government of India act 1935 जो है वो वीमेन को लेजिस्लेचर में पूरी रिजर्व सीट दी थी। तो ये दोनों में से कौन सा सही है? तो पहला तो गलत है। दूसरा क्या है, अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट की ओरिजिनल कॉपी देखोगे, वैसे ये बहुत जगह ऐसी लिखी हुई है कि सीधे, अ, रिजर्वेशन मिली थी बट सीट की कहीं पे चर्चा नहीं है, but when you see the government of India act 1935 original देखोगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि ऐसी प्रोविंस जहाँ पे विमेन के लिए सीट रिजर्व की गई है, अलॉट की गई है, ठीक है ना, तो वहाँ पे मेन और विमेन दोनों, है ना, वोट दे सकते हैं, है ना, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको उसमें वहाँ पे लिखे हुए हैं। सो ये दिस इज़ राइट कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में विमेन को रिजर्व सीट दी गई थी। सो 2 जो है सो राइट है, ये आपको 1935 एक्ट की है जहाँ पे लिखा हुआ है in any province to which a seat reserve for women. इसका मतलब कुछ ऐसी प्रोविंस थी जहाँ पे विमेन की सीट रिजर्व थी। एक क्वेश्चन है कि who among the following did not belong to the group of no changer. देखिए नॉन कॉन्फिडेंस जो, अ, ये आपको एनसीएम का विड्रॉल होता है, कॉर्पोरेट, अ, जो नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट्स की जो विड्रॉल होती है और गांधी जी अरेस्ट हो जाते हैं, है ना। तो अब क्या जब गांधी जी अरेस्ट हो गए तो कोई इसका सही ओरिएंटेशन ही नहीं था, कुछ पता ही नहीं था कि अब नेशनल पॉलिटिक्स में क्या होगा। तो वो जो फेज था, है ना, तो उसमें सारे लीडर्स लोग बात करने लगे कि अब हमको करना क्या है, so what should I do. तो वहाँ पे कुछ लोग बोलते थे कि जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के विड्रॉल हो गई, गांधी जी अरेस्ट हो गई, अब क्या करना है, कुछ दिशा ही नहीं मिल रहा था कुछ करना है। तो उसमें सब लोग बैठ करके लीडर लोग कहे कि भाई अब हम लोग को क्या करना चाहिए। तो अब इसमें क्या हुआ कि कुछ लोगों ने कहा कि हम बॉयकट और, और लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो बॉयकट कर रहे हैं ना, ये गलत कर रहे हैं, so we should end the boycott of legislative council, ठीक है ना, हमको जो है सो चेंज करना है, मतलब they are said change, pro changer, कि we are boycotting the legislative council, but हम लेजिस्लेटिव काउंसिल में जा करके अच्छे से जा करके बात कर सकते हैं, ठीक है ना, कि हम एक्टिव पॉलिटिक्स में जाएंगे, है ना, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में जाएंगे तो हम वहाँ पे डेमोन्स्ट्रेट कर पाएंगे, वहाँ पे हम जो वर्किंग होगी लेजिस्लेचर की उसको हम लोग जो कुछ सीट होगी तो हम लोग वहाँ पे हल्ला गुल्ला कर पाएंगे, है ना। समझ में आ गया? हाँ, कुछ भी वो करना चाहेंगे तो हम उनको नहीं करने देंगे। तो they think कि हमको लेजिस्लेटिव काउंसिल का जो हम बॉयकट कर रहे हैं उसको नहीं करनी चाहिए, तो उसको बोले प्रो चेंजर या उसको बोले स्वराजिस्ट, स्वराजिस्ट, ठीक है। और एक लोग थे बोले कि नहीं नहीं, जो चल रहा है वही चलेगा, हम लोग काउंसिल को बायकट ही करेंगे, तो उसको बोलते थे नो चेंजर, ठीक है। यहाँ तक कोई दिक्कत? अब इसमें क्या है कि नो चेंजर कहते थे भाई इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में नहीं जाएंगे, है ना, वो जो बोला गांधी जैसा बोलते थे वैसे ही करेंगे, है ना, वैसे ही non confidence motion, sorry no no cooperative movement जो है वो आपको चल रहा है, चलेगा, ठीक है, ठीक है। इन्होंने कहा कि अगर हम लोग काउंसिल में चले जाएंगे, है ना, तो जो रिवॉल्यूशन क्रांतिकारी हमारे अंदर उत्साह है वो सब खत्म हो जाएगा एंड फिर पॉलिटिकल करप्शन बढ़ जाएगी, तो वो लोग नहीं चाहते थे। मतलब जो नो चेंजर्स थे they against the entry in the, कोई चेंज नहीं चाहते थे, वो चाहते जैसा चल रहा है वैसा चलने देंगे। और प्रो चेंजर जो थे वो चाहते थे कि हम जो है सो काउंसिल में एंट्री का बहिष्कार जो कर रहे हैं उसको हटा करके काउंसिल में एंट्री करें, कोई दिक्कत नहीं। अब इसमें जो कुछ लीडर हुआ करते थे प्रो चेंजर के, जो उसको स्वराजिस्ट भी बोलते हैं, उसमें आप याद रखिए चितरंजन दास, है ना, मतलब ये लोग चाहते थे कि हम लेजिस्लेटिव काउंसिल में जाए। जैन मोतीलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, अजमल खान, है ना। Then जो नो चेंजर में थे उसमें थे चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, then Vallabh भाई पटेल। यहाँ पे जो दिक्कत है विट्ठल भाई प्लेट पटेल है, है ना, कंफ्यूज नहीं होना है। वल्लभ भाई पटेल नो चेंजर हुआ करते थे। Rajendra Prasad and M A Ansari, तो एम ए अंसारी हुआ करते थे। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी भी हुआ करते थे, ये दोनों तो पता है। अब आपको कन्फ्यूजन जो है, अगर यहाँ पे वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल और कस्तूरी रंग, अ, रंग अयंगर, अब नाउ कस्तूरी रंग अयंगर का कहीं पे ऐसा कुछ भी मेंशन नहीं है, है ना, कहीं पे कुछ, कुछ भी ऐसा मेंशन नहीं है। हालांकि जो द हिंदू न्यूज़पेपर हुए हैं, होते हैं, है ना, the, the Hindu newspaper हैं, उसके ये आपको मैनेजिंग डायरेक्टर हुआ करते थे दस कस्तूरी रंग अयंगर। बट जो आपको विठल भाई पटेल थे, विठल भाई पटेल ये आपको प्रो चेंजर हुआ करते थे, ये भी स्वराजिस्ट की तरह बात करते थे। They also, he also want कि हम एक्टिव पॉलिटिक्स में हम लोग को पार्टिसिपेट करनी चाहिए, हमको बायकट नहीं करनी चाहिए उसकी। So answer is Vitthal Bhai Patel. Kasturi Ranga Iyengar का कुछ ऐसा लिखा नहीं हुआ है, बट दोनों तो सही होगा नहीं। सो कस्तूरी रंगा अयंगर भी हम लोग नो चेंजेस में इसको कंसीडर करेंगे, बिकॉज विठल भाई पटेल जो है, पटेल जो है, है ना, वो आपको इसको अगेंस्ट थे। So Vitthal Bhai Patel should be the answer of this question, ठीक है। So this is the explanation, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें लिखी हुई है, है ना। और okay, so this is the end of this session and this is the quote of the day that good take good things take time. अच्छी चीज़ें जो हैं थोड़ा समय लेती है, है ना। सो आपको अगर कुछ अच्छा मिलना है सो थोड़ा इसमें टाइम लगता ही है। So thank you all for watching and this is the Telegram link जहाँ पे आपको ये pdf मिल जाएंगी और it's a P Y Q underscore P D F. और this is the MODERN HISTORY का ये नाइन्थ वीडियो, नाइन्थ पार्ट था। और so we ended with the ancient history, medieval history and MODERN HISTORY. In next video we are going to start with the art and culture. और आर्ट एंड कल्चर की आपके पास में थ्री वीडियोज होंगी, तीन वीडियोज। कुछ आर्ट एंड कल्चर के क्वेश्चन हमने एंशिएंट और मेडाइवल में भी देखे हैं, कुछ क्वेश्चन एंशिएंट और मेडाइवल इंडिया की हम आर्ट एंड कल्चर में भी देख लेंगे, मिसलेनियस टाइप के क्वेश्चन जो होंगे। सो तीन सेशन ऐसी होगी, थ्री लेक्चर्स, है ना, वो आपको आर्ट एंड कल्चर की होंगी, है ना। अगर आपको कहीं पे कुछ एरर ऐसा लगता है या कहीं पे, तो you can comment, comment section में आप बता सकते हैं, सो that कि बाकी लोगों को बेनिफिट उसका हो जाए, है ना। आर्ट एंड कल्चर की सेशन हम लोग तीन नेक्स्ट करेंगे and then will start with the economy, ठीक है। नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ा करके हम we we will complete economy as soon as possible, ठीक है। Then will start with the geography portion. Thank you.